नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Hemant सरकार गिराने की मंशा नहीं, राज्यपाल ने चुनाव आयोग से फिर मांगी राय। राज्यपाल रमेश बैस ने मुख्यमंत्री Hemant Soren की विधानसभा की सदस्यता को लेकर दोबारा चुनाव आयोग से मंतव्य मांगा है। उल्लेखनीय है कि आयोग ने बीते 25 अगस्त को राज्यपाल को Hemant Soren के खिलाफ पत्थर खनन लीज मामले में मंतव्य प्रेषित किया था। बुधवार को छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में मीडिया से बातचीत में राज्यपाल ने कहा है कि जब तक गवर्नर संतुष्ट नहीं हो जाए तब तक किसी प्रकार का ऑर्डर करना सही नहीं है। उन्होंने बताया कि चुनाव आयोग को सेकेंड ओपिनियन के लिए राजभवन से पत्र भेजा गया है। जब सेकेंड ओपिनियन आ जाएगा तो वे तय करेंगे कि क्या करना है। बता दें, राज्यपाल ने कहा कि पद संभालने के बाद उन्होंने मुख्यमंत्री Hemant Soren से संबंधित शिकायत मिली थी, जांच के लिए आवेदन दिया गया था। यह पूछे जाने पर कि आपके खिलाफ सत्ता पक्ष ने आरोप लगाया और रायपुर में लाकर विधायकों को रखा गया, राज्यपाल रमेश बैस ने कहा कि सरकार को अस्थिर करने की मंशा होती तो चुनाव आयोग की सिफारिश पर निर्णय ले सकता था, लेकिन नहीं चाहता था कि बदलने की भावना या बदनाम करने के लिए मैं कार्रवाई करूं। मैं संवैधानिक पद पर हूं और मुझे संविधान की रक्षा करना और उसके मुताबिक चलना है। यही कारण है कि मेरे ऊपर कोई उंगली नहीं उठाए कि मैं बदलने की भावना से काम किया हूं। मैं सेकेंड ओपिनियन ले रहा हूं। मांदर की थाप पर थिरके शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो। बोकारो के नावाडीह प्रखंड अंतर्गत भलमारा पंचायत के रखवा गांव में बुधवार को युवा साथी क्लब की ओर से आयोजित सोहराई का आयोजन किया गया। सूबे के स्कूली शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो एवं क्लब की संयोजिका छुमू देवी ने संयुक्त रूप से उत्सव का उद्घाटन किया। उत्सव में भलमारा पंचायत के दर्जनों किसानों ने अपने पशुधन को सिंदूर और धान की बलि से श्रृंगार कर बैलों को खूंटे में बांध गया। वहीं इस मौके पर ढोल मांदर की थाप पर शिक्षा मंत्री संग ग्रामीण जमकर थिरके। टाटा नगर से खुलने वाली चार ट्रेनें 28 अक्टूबर को रद्द। टाटा नगर से खुलने वाली चार ट्रेनें शुक्रवार को रद्द रहेगी। दो ट्रेनों को शॉर्ट टर्मिनेट कर दिया गया है, जबकि बड़बिल हावड़ा जनशताब्दी एक्सप्रेस के समय में बदलाव किया गया है। वहीं दक्षिण पूर्व रेलवे की ओर से बुधवार को यह जानकारी दी गई है। दक्षिण पूर्व रेलवे ने बताया है कि चक्रधरपुर डिवीजन में 28 अक्टूबर को महलिम रूप और राजखरसावां स्टेशन के बीच से रोड ओवरब्रिज के निर्माण के लिए स्टील ग्राइंडर की लॉन्चिंग की जाएगी, इसलिए ट्रैफिक कम पावर ब्लॉक लिया जाएगा। इस दौरान कुछ ट्रेनें रद्द रहेगी, जबकि कुछ ट्रेनें गंतव्य से पहले रोक दी जाएगी।
छठ महापर्व की तैयारियों का जायजा लेने निकले cm Hemant Soren. छठ महापर्व की तैयारी जोर शोर से चल रही है। Jharkhand समेत देश के अलग अलग हिस्सों में छठ पूजा की जाती है। इस बार 28 अक्टूबर को नहाय खाए के साथ छठ पूजा की शुरुआत होगी। इससे पहले नदी तालाबों की साफ सफाई का काम शुरू हो गया है। बता दें, राजधानी Ranchi समेत प्रदेश के सभी नगर निकायों ने अपने अपने स्तर से छठ घाटों की सफाई एवं वहां की सुरक्षा व्यवस्था के इंतजाम करने शुरू कर दिए हैं। राजधानी Ranchi में खुद मुख्यमंत्री Hemant Soren ने बुधवार को अलग अलग छठ घाटों का जायजा लिया। इस दौरान उन्होंने प्रशासनिक अधिकारियों को कई जानकारी निर्देश भी दिए। मुख्यमंत्री ने कांके डैम के अलावा हटनिया तालाब का भी दौरा किया है। नीति आयोग उपाध्यक्ष Ranchi पहुंच खेतीबाड़ी का किया निरीक्षण। नीति आयोग की पाँच सदस्यीय टीम इन दिनों Jharkhand दौरे पर है। बुधवार को नीति आयोग के उपाध्यक्ष सुमन कुमार बेरी समेत अन्य ने आकांक्षी जिला कार्यक्रम के तहत जेआईसीए मद के क्रियान्वयन Ranchi के पिठौरिया स्थित प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र का निरीक्षण किया। साथ ही ईचापीढ़ी पंचायत में ड्रिप इरिगेशन योजना से की जा रही खेती को भी देखा। बता दें कि नीति आयोग की पाँच सदस्यीय टीम दो दिवसीय दौरे पर Jharkhand आई है। पिठौरिया आए नीति आयोग के उपाध्यक्ष सुमन कुमार बेरी द्वारा प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में कोल्ड चेन मैनेजमेंट की स्थिति, modern labour room, ANC kit एवं स्वास्थ्य केंद्रों में आने वाले मरीजों आदि के बारे में जानकारी प्राप्त की है। आदिवासी बनाम कुर्मी की लड़ाई में जलेगा Jharkhand. Jharkhand में पिछड़ी जाति में दर्ज कुर्मी को अनुसूचित जनजाति का दर्जा संबंधित मांग के तूल पकड़ने का उल्टा असर पड़ रहा है। पिछले दिनों कुर्मी जाति से जुड़े विभिन्न सामाजिक संगठनों ने अपना मांग के समर्थन में रेल रोको अभियान किया था। अब इसका असर बंगाल और उड़ीसा पर भी पड़ा था। कुर्मी संगठनों की इस मांग का कई आदिवासी संगठनों ने अब खुलकर विरोध आरंभ किया है, जबकि पूर्व में यह मुद्दा सिर्फ राजनीतिक दल अक्सर चुनाव के वक्त उछालते थे। हाल ही में कुछ जातियों को जब केंद्र सरकार ने अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया तो कुर्मी संगठनों ने अपनी मांग तेज की। फिलहाल इसके आंदोलन का स्वर धीमा हो चला है, लेकिन आदिवासी संगठन मुखर हैं। इनके निशाने पर Jharkhand में सत्ताधारी Jharkhand मुक्ति मोर्चा समेत अन्य दल हैं। Jharkhand में खुलेगा पहला वेटनरी यूनिवर्सिटी। Jharkhand को पशुपालन मत्स्य पालन के क्षेत्र में अग्रणी राज्य बनाने के लिए यहां पशुपालन और मत्स्य पालन की योजना है। अब अनुसंधान और वेटनरी एजुकेशन के क्षेत्र में भी Jharkhand को अग्रणी राज्य बनाने की पहल तेज हुई है। इसकी शुरुआत Jharkhand में वेटनरी विश्वविद्यालय की स्थापना से होगी। बता दें, Jharkhand सरकार के कृषि एवं पशुपालन विभाग ने इसके लिए तैयारियां लगभग पूरी कर ली है और सरकार की योजना इसी वित्तीय वर्ष में राज्य में वेटनरी विश्वविद्यालय स्थापित कर देने की है। Jharkhand के कृषि एवं पशुपालन मंत्री बादल पत्रलेख ने बताया है कि राज्य में पशुपालन एवं मत्स्य पालन में सभी समस्याओं को दूर करने को लेकर सरकार पूरी तरह गंभीर है।
मुख्यमंत्री ने लालपुर पूजा पंडाल में की मां काली की आरती। मुख्यमंत्री Hemant Soren बुधवार शाम लालपुर पहुंचे, जहां उन्होंने कासमास यूथ क्लब की ओर से आयोजित पूजा पंडाल में मां काली की पूजा अर्चना कर राज्य और राज्यवासियों के विकास, सुख, शांति, समृद्धि और खुशहाली की कामना की। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने मां काली की आरती की। वहीं पूजा पंडाल में लगे सेल्फी पॉइंट पर तस्वीरें भी खिंचवाई और लोगों को नेत्रदान के प्रति जागरूक किया। इस अवसर पर कासमास यूथ क्लब द्वारा प्रकाशित स्मारिका का विमोचन भी किया गया। वहीं काली पूजा पंडाल परिसर में मुख्यमंत्री का स्वागत झामुमो नेता सुप्रियो भट्टाचार्य सहित अन्य लोगों ने किया है। हरियाणा में 27 अक्टूबर से अपराध पर चिंतन शिविर प्रस्तुति देंगे Jharkhand के अधिकारी। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह 27 और 28 अक्टूबर को हरियाणा के फरीदाबाद जिले के सूरजकुंड में होने वाले गृह मंत्रियों के चिंतन शिविर की अध्यक्षता करेंगे। इस चिंतन शिविर में राज्य के पुलिस प्रमुख के साथ साथ जांच एजेंसियों के प्रमुख भी शामिल होंगे। बता दें, Jharkhand की तरफ से वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव के साथ साथ डीजीपी नीरज सिन्हा, एडीजी अभियान संजय आनंद लाटकर और सीआईडी आईजी असीम विक्रांत मिश्र शामिल होंगे। वित्त मंत्री सहित सभी पुलिस अधिकारी Ranchi से दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं। मल्लिकार्जुन ने संभाली कांग्रेस की कमान। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नवनिर्वाचित अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने पदभार ग्रहण कर लिया है। Jharkhand कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर, कार्यकारी अध्यक्ष सह लोकसभा सांसद गीता कोड़ा और कार्यकारी अध्यक्ष शहजाद अनवर ने राष्ट्रीय कांग्रेस के नवनिर्वाचित अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के पदभार ग्रहण करने पर दिल्ली में उनके मुलाकात कर पदभार संभालने के साथ ही खड़गे एक्शन में दिखे और पार्टी के वरिष्ठ नेताओं के साथ बैठक की। इस दौरान उन्होंने बदलाव के संकेत भी दिए हैं। इसके बाद चर्चा शुरू हो गई है कि कांग्रेस राज्यों में अपने जिस जमीन और जनाधार के साथ सबसे पुराने राजनीतिक पार्टी होने का दावा करती रही है, उन जगहों पर अपने जमीन और जनाधार को कैसे मजबूत कर पाएंगी। झारखंडी छात्र cm Hemant से लगा रहे गुहार, उम्र में पाँच वर्ष छूट की मांग। कोरोना की मार से प्रभावित Jharkhand के हजारों युवा इन दिनों मुख्यमंत्री Hemant Soren से एक गुहार लगा रहे हैं। इस गुहार को सीएम सुनते हैं या नहीं, इसका पता तो बाद में चलेगा, लेकिन झारखंडी युवाओं की नज़र मुख्यमंत्री पर टिकी है। दरअसल कोरोना के कारण करीब दो वर्षों तक राज्य में नियुक्ति का विज्ञापन नहीं निकला था, जिस वजह से बड़ी संख्या में Jharkhand में प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करने वाले युवाओं की सरकारी नौकरी के लिए निर्धारित उम्र सीमा समाप्त हो गई। अब परिस्थिति सामान्य हुई है और राज्य सरकार बड़ी संख्या में विभिन्न पदों पर नियुक्ति करने जा रही है। इन युवाओं को उम्मीद जगी है, मगर निर्धारित उम्र सीमा में छूट नहीं होने की वजह से ये आवेदन नहीं कर पा रहे। इसको देखते हुए Jharkhand के हजारों युवा मुख्यमंत्री से सरकारी नौकरियों में अधिकतम उम्र सीमा में पाँच वर्ष की छूट की मांग कर रहे हैं।
छठ घाटों पर आतिशबाजी बैन। छठ पूजा के नज़दीक आते ही उसकी तैयारियां तेज हो गई है, जहां आम जनता छठ व्रत पूर्व की तैयारियों में जुटी है। दूर दराज रहने वाले छठ पूजा 2022 के लिए घरों से लौट रहे हैं। वहीं प्रशासन छठ घाटों पर व्रतियों की सुविधा और पूजा के दौरान कानून व्यवस्था के मुकम्मल इंतजाम का खाका खींचने में जुटा है। इसी को लेकर Ranchi उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा की अध्यक्षता में बुधवार 26 अक्टूबर को छठ पूजा पर राजधानी में विधि व्यवस्था की चुनौतियों से निपटने के लिए बैठक हुई। इसमें छठ घाटों पर आतिशबाजी पर रोक और धार्मिक आयोजन में छेड़खानी जैसे अधार्मिक कार्य से निपटने की योजना बनाई है। Jharkhand में भीषण बिजली संकट से हाहाकार। Jharkhand के विद्युत उत्पादक संयंत्र तेनुघाट विद्युत निगम लिमिटेड की एक यूनिट से बिजली उत्पादन बुधवार को ठप हो गया है। इसके कारण राज्य में बिजली संकट गहरा गया है, जिसके कारण Ranchi समेत राज्य के अन्य शहरों में बिजली की लोड शेडिंग की जा रही है। टीवीएनएल के पदाधिकारियों ने बताया है कि एक नंबर यूनिट का बॉयलर लीकेज होने के कारण उत्पादन ठप हो गया। यूनिट नंबर दो चालू स्थिति में है। बताया गया है कि टीवीएनएल की एक यूनिट बंद होने से राज्य में लगभग 200 मेगावाट बिजली की कमी हो गई है। इधर पावर एक्सचेंज से अतिरिक्त बिजली लेने पर केंद्र सरकार की रोक जारी है। इसके चलते 200 मेगावाट बिजली कम मिल रही है। कर्मचारी चयन आयोग ने निकाली बम्पर भर्ती। कर्मचारी चयन आयोग कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल परीक्षा एक राष्ट्रीय स्तर की परीक्षा है। यह देश भर के विभिन्न शहरों में आयोजित की जाती है। बता दें, इस एग्जाम के लिए फॉर्म 5 नवंबर 2022 से शुरू होगी और फॉर्म भरने की अंतिम तिथि 4 दिसंबर 2022 रखी गई है। उम्मीदवार जो आवेदन करने के इच्छुक हैं, एसएससी सीएचएसएल आवेदन पत्र 2023 भरने के लिए S S C dot N I C dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। जुआ खेलते कोडरमा के डोमचांच नगर पंचायत अध्यक्ष सहित 12 गिरफ्तार। कोडरमा जिला अंतर्गत झुमरी तिलैया थाना पुलिस ने शहर के सीएच स्कूल के पीछे विधापुरी में एक टेंट हाउस के गोदाम में चल रहे जुआ अड्डे पर छापेमारी कर 12 लोगों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपियों में डोमचांच नगर पंचायत के उपाध्यक्ष राजद नेता पप्पू मेहता सहित अन्य लोग शामिल हैं। उनके पास से आठ लाख छत्तीस हज़ार नौ सौ साठ रुपये नकद, ताश के 145 पत्ते एवं पाँच मोबाइल बरामद किया गया। गिरफ्तार आरोपियों में पप्पू मेहता के अलावा गौरी भगत, अन्नू यादव, अंकुश सिंह, लक्ष्मीकांत आदि मौजूद हैं। छठ महापर्व को लेकर पलामू में तैयारी शुरू। डाल्टनगंज शहर के कोयल नदी के तट पर काफ़ी बड़ा छठ घाट है। यह मुख्य रूप से तीन हिस्सों में है। बेलवातिका स्थित पंपू कल घाट से लेकर पंचमुखी शिव मंदिर तक घाट, वहीं नावाटोली स्थित चित्रगुप्त मंदिर से गिरवर स्कूल होते हुए शिवालय रोड तक का घाट, हमीरगंज सूर्य मंदिर के सामने से लेकर बीएन कॉलेज तक का घाट। इसके अलावा कई अन्य छोटे छोटे घाट भी हैं जहां छठ व्रती छठ करते हैं। इन सब में सबसे बड़ा और आकर्षण का केंद्र चित्रगुप्त मंदिर से शिवाला घाट तक रहता है। सबसे अधिक भीड़ यहीं रहती है। इन सभी घाटों की साफ सफाई नगर निगम द्वारा किया जा रहा है। खूंटी में बने अंतर्राष्ट्रीय हॉकी टर्फ मैदान को मिला एफआईएच फील्ड सर्टिफिकेट। झारखंड के नक्सल प्रभावित खूंटी जिले के भगवान बिरसा मुंडा कॉलेज में बनाए गए हॉकी टर्फ मैदान को एफआईएच फील्ड सर्टिफिकेट प्राप्त हो गया है। यह सर्टिफिकेट मैदान की सभी गुणवत्ता को परखने के बाद प्रदान किया गया ताकि खिलाड़ियों की सुरक्षा संसाधन सुनिश्चित हो सके, साथ ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर के मैच के आयोजन मापदंडों में खरा उतर सके। इन बातों की पुष्टि होने के उपरांत ही एफआईएच फील्ड सर्टिफिकेट प्रदान करने की अनुमति दी जाती है। सर्टिफिकेट प्राप्ति के बाद अब जिले के प्रतिभाशाली खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय स्तर के मैदान में अभ्यास कर अपनी प्रतिभा को और निखार सकेंगे। छठ महापर्व पर इस बार फलों की कमी नहीं होगी। महापर्व छठ पूजा को लेकर धनबाद स्थित कृषि उत्पादन बाजार समिति के फल मंडी में देश के विभिन्न राज्यों से फलों की गाड़ी पहुंचने लगी है। इस वर्ष छठ व्रतियों को फल की कमी नहीं होने वाली है। बता दें, धनबाद फल मंडी में पर्याप्त मात्रा में फलों की गाड़ी पहुंच चुकी है। इस वर्ष फलों के भाव में लगभग 10 प्रतिशत की तेजी देखने को मिली है। सेब की छोटी पेटी 400 से 550 रुपये, वहीं केला 150 से 500 रुपये प्रति कांधी बिक रही है। दीपावली के एक दिन बाद से ही धनबाद स्थित कृषि बाजार समिति के थोक मंडी में फलों की बिक्री में तेजी आ जाती है। बीच रास्ते थमे ट्रेनों के पहिए से यात्री परेशान, बीस हजार में बुक की गाड़ी। बुधवार की सुबह गुरपा स्टेशन पर कोयला लदी मालगाड़ी के बेपटरी होने से नई दिल्ली हावड़ा ग्रैंड कार्ड लाइन पर सभी ट्रेनों के पहिए थम गए। आसनसोल से वाराणसी जाने वाली ट्रेन धनबाद में ही रुक गई। गया से आसनसोल जाने वाली ट्रेन टनकुप्पा तक चलकर रुक गई। वहीं दोपहर में आसनसोल से गया जाने वाली ट्रेन रद्द हो गई। इतना ही नहीं, हावड़ा और सियालदह से धनबाद होकर चलने वाली ज़्यादातर ट्रेनें धनबाद नहीं आई, इन्हें डाइवर्ट कर दिया गया। बता दें, छठ को लेकर अधिकतर ट्रेनों में यात्रियों की भारी भीड़ है। ऊपर से एकाएक रद्द हुई ट्रेनों ने यात्रियों के लिए मुसीबत खड़ी कर दी है। dumka में आवारा कुत्तों ने तीन माह में 325 लोगों को काटा। dumka शहर ही नहीं, ग्रामीण इलाकों में भी आवारा कुत्तों का आतंक जारी है। dumka शहर की मुख्य सड़कों से लेकर गली मोहल्लों तक कुत्तों के झुंड इधर से उधर भागते हुए दिखाई पड़ते हैं। कुत्ते काटने के मामले भी रोज सामने आ रहे हैं। अलबत्ता नगर परिषद के स्तर से कुत्तों को पकड़ने और इस समस्या से निजात दिलाने का कोई प्रबंध नहीं है। इससे लोग परेशान हैं। शहर का कोई ऐसा क्षेत्र नहीं जहां आवारा कुत्ते परेशानी का सबब नहीं बन रहे। इसके आतंक की वजह से लोग अकेले घर से बाहर निकलने में भयभीत रहते हैं।
गुमला में सूप दौरा का दाम कम। लोक आस्था का महापर्व छठ पूजा की तैयारी शुरू हो गई है। एक ओर जहां छठ व्रतियों ने छठ पूजन की सामग्री खरीदारी शुरू कर दी, वहीं छठ घाटों की साफ सफाई का काम भी तेजी से हो रहा है। छठ पूजन सामग्री में इस साल सूप और दौरा की कीमतें पिछले साल की अपेक्षा इस साल कम है। कीमत कम होने से सूप दौरा के दुकानदारों में लोगों की भीड़ उमड़ने लगी है। बता दें, छठ महापर्व को लेकर इस साल गुमला में सूप अस्सी रुपये से लेकर एक सौ अस्सी रुपये प्रति पीस की दर से बिक रहा है, जबकि पिछली साल सौ रुपये से लेकर दो सौ रुपये प्रति पीस तक बिक रहा था। गढ़वा में पहुंची जांच टीम, टीचर्स मिले गायब। जिला शिक्षा पदाधिकारी मयंक भूषण ने बुधवार को गढ़वा शहर के विभिन्न सरकारी विद्यालयों का औचक निरीक्षण किया। उन्होंने राजकीयकृत बालिका प्लस टू उच्च विद्यालय, राजकीयकृत रामा साहू आयुर्वेदिक प्लस टू उच्च विद्यालय, राजकीयकृत गोविंद प्लस टू उच्च विद्यालय एवं डीएवी मध्य विद्यालय का निरीक्षण किया। इस दौरान रामा साहू आयुर्वेदिक प्लस टू उच्च विद्यालय से प्रधानाध्यापक एवं सहायक शिक्षक को गायब पाया गया। गायब प्रधानाध्यापक मनीष कुमार एवं सहायक शिक्षक सत्येंद्र राम का उन्होंने वेतन स्थगित करते हुए बिना सूचना विद्यालय से गायब रहने का कारण भी पूछा है। नीति आयोग के उपाध्यक्ष सुमन की Hemant सोरेन से नहीं हुई मुलाकात। पहली बार Jharkhand आए नीति आयोग के उपाध्यक्ष सुमन कुमार बेरी की मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से मुलाकात नहीं हो सकी। यह मुलाकात इसलिए नहीं हो सकी क्योंकि मुख्यमंत्री Hemant सोरेन त्यौहार में व्यस्त थे। सुमन कुमार बेरी ने कहा है कि अगली बार Jharkhand आऊंगा तो मुख्यमंत्री से जरूर मुलाकात होगी। दरअसल नीति आयोग के उपाध्यक्ष Jharkhand के कई मुद्दों पर Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से बात करना चाहते थे। उन्होंने कहा है कि अगली बार मुलाकात कर अब इन मुद्दों पर बात करेंगे। वैसे नीति आयोग ने यह माना है कि Jharkhand के अधिकारी विभिन्न योजनाओं को जमीन पर उतारने के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं। Jharkhand में धरातल पर काम में तेजी आई है। Hemant सोरेन की सदस्यता जाएगी बाबूलाल मरांडी। तीसरी पंचायत भवन में Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री सह धनवार के विधायक बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि जल्द ही Hemant सोरेन की सदस्यता चली जाएगी। राज्य में भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है व कानून व्यवस्था चरमरा गई है। राज्य में गरीब तबके के लोग कहीं सुरक्षित नहीं हैं। इस सरकार में ढिबरा, बालू व पत्थर पर प्रतिबंध लगाने से मजदूर वर्ग के लोगों को काफ़ी परेशानी हो रही है और विकास कार्य प्रभावित हो रहा है। मरांडी ने बुधवार को तीसरी में एक कार्यक्रम के दौरान ये बातें कही है। उन्होंने कहा है कि जहां तक मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की सदस्यता जाने का सवाल है तो उन्होंने तो क्राइम किया है। मुख्यमंत्री रहते हुए खान व वन विभाग भी उन्हीं के पास है। इस दौरान अपने नाम पर खनन पट्टा लिया है, राज्यपाल को पत्र दिया है। मरांडी ने कहा है कि भाजपा में जेवीएम का विधिवत रूप से विलय हुआ है। चुनाव आयोग ने इस पर मुहर भी लगा दी है। इसके बाद विधानसभा को सुनवाई करने का कोई अधिकार ही नहीं है।
सौ रुपया अतिरिक्त लेकर कल्याण कोष बना रहा एडवोकेट एसोसिएशन। वकीलों को किसी भी आपदा में आर्थिक संकट न हो, इसके लिए कोष जमा होगा। हाई कोर्ट एडवोकेट एसोसिएशन की आम सभा में इसकी मंजूरी दे दी गई है। कोष जुटाने के लिए अब वकालतनामा व शपथ पत्र पर अलग से सौ रुपये लिए जाएंगे। इस अतिरिक्त राशि से सौ निधि कल्याण योजना की शुरुआत होगी और इसे चौदह नवंबर से लागू किया जाएगा। एसोसिएशन के अनुसार इससे हर साल दो से अढ़ाई करोड़ रुपए जमा होंगे। धन्यवाद।